हेलो फ्रेंड्स, welcome करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल Technical Jatinder में। तो I hope friends आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम नई वीडियो के साथ आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा कि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन की अदर फाइल्स को कैसे डिलीट कर सकते हैं, चाहे वो आपका कोई भी कंपनी का फ़ोन हो। तो क्या फ्रेंड्स आप भी अपने फ़ोन की स्टोरेज फुल होने से परेशान हैं? तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको ये सारा सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन की स्टोरेज को खाली रख सकते हैं, वो भी दो मिनट के अंदर अंदर मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा, जिससे कि आपकी जो स्पेस है कभी दोबारा फुल नहीं होगी। तो अगर आपने भी वीडियो यूट्यूब पर सर्च कर करके थक गए हैं कि कैसे अपनी फ़ोन को जो है स्टोरेज फ्री रख सकते हैं हम, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको सारा बताऊंगा। तो फर्स्ट शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना, तभी आपको सारा समझ आएगा। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस से मैं आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि हमारे जो फ़ोन में अदर फाइल नहीं सबसे ज़्यादा स्पेस ली होती है, तो उसका कोई भी जो अदर फाइल में कोई भी हमारा इंपॉर्टेंट डाटा नहीं होता। तो बाकी मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सा फोल्डर कैसे आपको डिलीट करना है और कौन सा डिलीट नहीं करना। तो फ्रेंड्स आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा फोल्डर आपको जो है डिलीट नहीं करना और कौन सा करना है। तो फ्रेंड्स अगर आप सारे फोल्डर को डिलीट कर देंगे तो आपका फ़ोन में जो सॉफ्टवेयर क्रैश भी हो सकता है। तो इसलिए आप पूरा वीडियो को वॉच करिएगा ताकि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता सकूँ कि कैसे कैसे आपने जो है आपने जो है अदर फाइल्स की स्टोरेज को खाली करना है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मिलते हैं अपनी फ़ोन स्क्रीन में।
चलिए फ्रेंड्स हम अपनी फ़ोन स्क्रीन पे आ गए हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेटिंग में जाके दिखा देता हूँ मेरे जो अदर फाइल्स का कितना डाटा पड़ा हुआ है। तो चलिए हमने सबसे पहले सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे अबाउट फ़ोन में जाएंगे और इसके बाद मैं यहाँ पे आपको स्टोरेज वाले ऑप्शन में जाके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स मेरे जो अदर फाइल्स हैं वो है seven point nine three G B की। तो इसको मैं आज आपको डिलीट करना सिखाऊंगा और इससे आपकी जो है स्टोरेज भी जो है फ्री हो जाएगी। तो इसको कैसे आपने डिलीट करना सारा इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। इसमें मैं ये भी बताऊंगा कि कौन सा फोल्डर आपको जो डिलीट नहीं करना है, जिससे कि आपका जो फ़ोन का सॉफ्टवेयर को कोई इशू ना आए। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है स्टोरेज एनालाइज़र। तो ये आप उसका लोगो है, आप देख सकते हैं। तो इसमें फ्रेंड्स देखिए वन मिलियन प्लस इसके डाउनलोड्स हैं, फोर पॉइंट फाइव की रेटिंग दी गई है इसे। थ्री पॉइंट एट एम बी का जो है एप्लीकेशन है, इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। तो मैं इस यहाँ से सिंपल ओपन कर रहा हूँ इसे। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ स्कैन लेगा ये, तो इसके इसमें जो है दस से बीस सेकंड लग सकते हैं, तो आपको वेट कर लेना है। इसके बाद आपने यहाँ पे जो है फाइल कैटेगरी पे जाना है। तो चलिए हम फाइल कैटेगरी पे चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारे में जो है others seven point nine three G B का दिखा रहा है फाइल्स। तो इसको मैं डिलीट करना आपको दिखाऊंगा। तो इस पर आपने सिंपली टैप कर देना है। तो यहाँ पे टैप करने के बाद फ्रेंड्स इसमें मैं बता देता हूँ आपको, वो एक तो ओ बी बी फाइल आपने डिलीट नहीं करनी है और एक बैकअप फाइल डिलीट नहीं करनी है। इन दोनों को छोड़ के बाकी आपने सारी जहाँ पे जो फाइल दिख रही है सारी आपको डिलीट कर देनी है। तो बाकी को मैं आपको डिलीट करना दिखा देता हूँ। जैसे कि हम ये फाइल वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको शो करेगा सबसे पहले प्लस वाला आइकन, प्लस वाले आइकन पे आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, सॉर्ट का और सिलेक्ट ऑल का। तो आपने सिलेक्ट ऑल कर लेना है इसे।
और आगे डिलीट कर देना है। तो जैसे आप डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, इसके बाद आपको जो ओके का ऑप्शन आ जाएगा। कंफर्म फाइल डिलीटेड में जाके ओके कर देना आपने। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो अदर फाइल्स वो डिलीट हो गया फोल्डर। अभी हमारी सिर्फ अदर फाइल्स रह गई हैं four point three zero G B की। तो इसमें भी आपको मैं अदर फाइल में दोबारा जाके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो ये वाला ई एक्स ओ फाइल हम जो डिलीट कर देते हैं इसे, वही प्लस वाले आइकन पे आपने जाना है, सेलेक्ट ऑल करना है और डिलीट वाले ऑप्शन पे जाके ओके कर देना है इसे। तो ये देखिए हमने ओके कर दिया, हमारी जो फाइल है ये डिलीट हो गई है। तो ऐसे करके फ्रेंड्स आपने सारा ही कर देना है, मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी देखिए नेक्स्ट हमारे पास जो है ये टेम्परेरी फाइल है, प्लस वाले आइकन पे जाके सेलेक्ट ऑल करके डिलीट कर देना है। तो ऐसे करके आपने सारा जो फोल्डर है अपना जो खाली कर लेना है इसे। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी मैंने जो है अपना जो अदर फाइल्स का डाटा क्लियर कर दिया। तो अभी मैं सेटिंग में आपको जाके दिखा देता हूँ। पहले मेरा था seven point nine three G B, तो अभी मेरे जो अभी अदर फाइल्स का डाटा है वो है three point five zero G B. तो ऐसे करके फ्रेंड्स देखिए मैंने अपना जो है चार जी बी तक का जो है अदर फाइल्स का डाटा जो डिलीट कर दिया है। तो फ्रेंड्स ऐसे करके आप भी अपना जो अदर फाइल्स का डाटा डिलीट कर सकते हैं।
अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना।